अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ में mutton pulao ki recipe share करी, जो कि बहुत ही मज़े का, बहुत ही टेस्टी है। Mutton pulao हमारा बनकर के तैयार हो जाता है और इसे बनाना भी बहुत ही सिंपल और आसान है, बहुत ही जल्दी और झटपट से ये बन कर के तैयार होता है। आप इसी ईद पे इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, घर में बनाएँ, घर वालों को खिलाएँ। तो चलिए आइए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं।
उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करिए, साथ ही में जो बेल आइकॉन है उसे ऑल पे प्रेस करिए, जिससे कि आने वाली मेरी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।
यहाँ पे मैंने सबसे पहले मटन को गला ली थी, तो मैंने यहाँ पे 500 ग्राम मटन ली थी हड्डियों के साथ वाला। आप चाहे तो बोनलेस मटन भी यहाँ पे ले सकते हैं। इसके अंदर मैंने मटन को अच्छे से धो करके एक medium size की प्याज रफली कट करके कुकर में डाल करके थोड़े से पानी और नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डाल करके इसे गला ले। तो मैं इसे अभी एक साइड में रख लूँगी। और यहाँ पे मैंने एक बर्तन में तीन टेबल स्पून oil को गरम कर ली थी। जब oil अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसके अंदर कुछ अक्खे गरम मसाले डाल देंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक badi elaichi, एक chakri full, दो तीन tukda dalchini का, तीन hari elaichi है, चार पाँच long है, पाँच से छः kali mirch और हाफ़ टी स्पून shah jeera है। और इसी के साथ मैं यहाँ पे तीन tez patte डाल दूँगी। इन सबको डाल करके दो सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए तो हम इसके अंदर तीन medium size की प्याज डाल देंगे, फाइन कट करी हुई। इसे डाल करके हमें इसे ज़्यादा यहाँ पे लाल नहीं करना है, बस प्याज हमारी हल्की सॉफ्ट हो जाए उतना हमें यहाँ पे प्याज को पका लेना है, मतलब प्याज हमारी हल्की सॉफ्ट हो जानी चाहिए। ये देखिए पाँच मिनट में प्याज हमारी इस तरह से जब सॉफ्ट हो जाएगी तो हम इसके अंदर डेढ़ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसी के साथ में hari mirchi का पेस्ट डाल देंगे। मिर्ची इसमें आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें, कम या ज़्यादा जैसे आपको लगे। इसे डाल करके भी हम इसे पाँच मिनट तक इसी तरह से हिलाते हुए बीच बीच में भून लेंगे, अच्छे से इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए जब तक कि। ये देखिए अच्छे से मैंने इसे पाँच मिनट के लिए भून ली हूँ। तो अब मैं इसके अंदर जो हमने मटन गला के रखे थे वो डाल देंगे और अभी इसे भी हम इसी के साथ में हम इसके अंदर दो medium size के aloo डाल देंगे। आलू को, आलू इसमें ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो डालें वरना इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इन सबको डालने के बाद में हम इसे पाँच मिनट तक इसी तरह से पाँच से सात मिनट तक बीच बीच में हिलाते हुए अच्छे से भून लेंगे आलू और मटन को अच्छी तरह से। ये देखिए मैंने इसे भून ली हूँ सात आठ मिनट के लिए। अब हम इसके अंदर वन टेबल स्पून Everest का चिकन मसाला डाल देंगे। अगर आपका चिकन मसाला नहीं है तो आप मीट मसाला भी डाल सकते हैं। और इसी के साथ में वन टीस्पून मैंने इसके अंदर garam masala पाउडर डाल दी हूँ। तो इन सबको डालने के बाद में दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से हमें मसाले के साथ में इसे पका लेना है पाँच मिनट के लिए। ये देखिए जब ये अच्छे से इस तरह से पक जाएगा तो हम इसके अंदर सौ ग्राम दही डाल देंगे।
और इसी के साथ में तीन चार hari Mirchi डाल देंगे और साथ ही में थोड़े से कोतमीर पुदीना डाल देंगे, दो दो टेबल स्पून के करीब। और साथ में नमक डाल देंगे क्योंकि आलू में हमने नमक नहीं डाले थे मसाले में तो अब यहाँ पे मैं इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल दूँगी। नमक इसमें आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें इसे दही के साथ में अच्छे से पका लेना है ताकि दही हमारी मसाले के साथ अच्छे से पक जाए और इसमें oil ऊपर की तरफ आने लगे, उतना हम यहाँ पे इसे पका लेंगे अच्छे से। तो पाँच से सात मिनट में, पाँच से सात मिनट में मतलब ये अच्छे से पक जाएगा। तो अब हम इसके अंदर पानी डाल देंगे। मैंने यहाँ पे पानी को गर्म करके डाली थी ताकि जल्दी से मैं इसके अंदर चावल डाल सकूँ। तो यहाँ पे मैंने ढाई गिलास पानी ली थी, उसे मैंने गर्म कर ली थी। और यहाँ पे मैंने बासमती चावल ली हूँ 500 ग्राम, जिसे मैंने धो करके एक घंटे के लिए भिगा ली थी। इन सबको डाल देंगे और इसमें नमक आप चेक करके अपने हिसाब से इसमें इस वक्त डालें, अपने टेस्ट के हिसाब से। तो इसे डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें अभी एक तेज़ उबाल आ जाने देंगे अच्छे से। जब इसमें तेज़ इस तरह से उबाल आने लगेगा फास्ट गैस पे तो हम इसका ढक्कन ढक देंगे और इसे इसी तरह से फास्ट गैस पे पकने रखेंगे। और इसमें जब इस तरह से हल्का हल्का कहीं कहीं पानी रह जाएगा, मतलब ये सूख जाएगा, तो हम इसे ढक्कन ढक करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए स्लो गैस पे दम दे देंगे। ये देखिए मैंने इसे बीस मिनट के लिए स्लो गैस पे पुलाव को दम पे रख दी थी। अभी अच्छे से इसमें से भाप आ गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पुलाव बन करके तैयार हो गया। मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ उठा के, इसके चावल भी बहुत ही अच्छे से पक गए हैं और आप देख सकते हैं माशाअल्लाह से कितने खिले खिले यहाँ पे हमारे चावल बन करके तैयार हुए और पुलाव में mutton और आलू भी अच्छे से पक गए। तो चलिए मैं इसे अभी आपको निकाल करके दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमारा mutton pulao बन करके तैयार है, जो कि माशाल्लाह से बहुत ही मज़े का, बहुत ही टेस्टी ये mutton pulao बन करके तैयार हुआ है। मेरे बताए तरीके से आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, अपने घर में बनाएं, घर वालों को खिलाएं। इस ईद के मौके पे इसे ज़रूर से बनाएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर करिए। चैनल पे नए हैं तो वन टाइम सब्सक्राइब करिए। साथ ही में जो बेल आइकॉन है उसे ऑल पे प्रेस करिए, जिससे कि आने वाली मेरी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए अल्लाह हाफिज़।